हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. तो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस पे। आज का अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रहेगा मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग पे रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पे डिस्कस करेंगे। तो आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है और राइट आंसर आपको कमेंट करना है कि क्या राइट आंसर होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो के साथ में बने रहिए। बढ़ते अपने फर्स्ट क्वेश्चन की और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं जो एम्स एम्स एंड सीएचओ के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अपन फर्स्ट जो क्वेश्चन पे डिस्कस करने वाला है वो होने वाला है an obstruction in the bile duct. अगर बाइल डक्ट के अंदर अगर ऑब्स्ट्रक्शन आपको होता है तो कौन सी कंडीशन देखने को मिलती है? तो आपको इसका राइट आंसर कमेंट कर देना है। मैं ऑप्शन बता रहा हूँ आपको, आप कमेंट करके बताएं मुझे कि राइट आंसर क्या होने वाला है। जॉन्डिस होने वाला है, मलेरिया, कॉलेरा या ऑप्शन डी एसिडिटी। तो अगर कॉमन बाइल डक्ट के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो आपको पता होगा कि लिवर, बाइल डक्ट्स लीवर्स के थ्रू बाइल कहाँ जाता है, गॉल ब्लैडर के अंदर। गॉल ब्लैडर के थ्रू बाइल स्टोर रहता है गॉल ब्लैडर के अंदर। तो बाइल अगर बाइल के अंदर ही ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो बॉडी के अंदर अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का लेवल इंक्रीज हो जाएगा। अगर अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का इंक्रीज होगा लेवल तो उस कंडीशन में क्या देखने को मिलता है, जॉन्डिस, जो बेसिकली बच्चों के अंदर ज़्यादा देखने को मिलता है, फिजियोलॉजिकल एंड पैथोलॉजिकल। तो वन बाय वन अपन वो दूसरे दूसरे पीडिया में डिस्कस करेंगे। तो इसका आज राइट आंसर होने वाला है होने वाला है option A. Option A is the right answer. Option A right answer. Next जो अपना इंपॉर्टेंट होने वाला है questions, diarrhoea takes out too much of water and mineral which causes. तो आप बेसिकली जो ऑल ओवर क्वेश्चंस के जो राइट आंसर बताऊंगे उतने काउंट करके मुझे कमेंट में बताना आपके कितने राइट हुए। तो diarrhoea takes out much water and minerals which causes. अगर बॉडी से बाहर, आपको पता होगा जनरली बॉडी का जो सेवेंटी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो एरिया होता है बॉडी का कवर करता है वाटर फ्लूइड, फ्लूइड से बॉडी कवर रहती है। तो मेनली बॉडी के लिए फ्लूइड की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। अगर बॉडी से फ्लूइड एंड मिनरल्स अगर बाहर निकलेंगे तो उस कंडीशन में क्या देखने को मिलेगा, lack of energy, dryness, hunger and dehydration. तो सीवियर कंडीशन होती है जिसको अपन क्या बोलते हैं, डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन देखने को मिलता है। और डिहाइड्रेशन का अगर एडल्ट्स के अंदर अर्ली साइन पूछे तो आपको बताना है यहाँ पे कि पुअर स्किन टर्गर देखने को मिलती है डिहाइड्रेशन के अंदर, poor skin turgor, skin turgor. तो इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। ये भी क्वेश्चन साथ के साथ आप बता के चला। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होने वाला है वो होने वाला है और major causative organism for peptic ulcer. Peptic ulcer का मेजर कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है, एक मोस्ट कॉमन बोल सकते हैं या Major causative organ. E coli होता है, स्ट्रेप्टोकोकाई, स्टेफाइलोकोकाई या एच पाइलोरी जो होता है बैक्टीरिया वो होता है। तो इसका राइट आंसर कमेंट करें ज़रूर। इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है option D, option D H pylori. H pylori आपने नाम सुना होगा। एच पाइलोरी जो होता है वो बेसिकली स्टोमक के अंदर प्रेजेंट रहता है, जो कॉज करता है peptic ulcer, peptic ulcer cause करता है, जिसके कारण पेप्टिक अल्सर, ड्यूडेनल अल्सर देखने को मिलते हैं। और जो एच पाइलोरी होता है इसका ट्रीटमेंट होता है, आपने पढ़ा होगा ट्रिपलेट थेरेपी, ट्रिपलेट थेरेपी देते हैं, ट्रिपलेट थेरेपी जिसके अंदर एमोक्सिसिलिन होती है, इरिथ्रोमाइसिन होती है, एल्बेंडाजोल होती है, मेट्रोनिडाजोल होती है। तो ये 14 डेज़ का कुछ जो किट होता है जो दिया जाता है पेशेंट्स को, anti H pylori kit, H pylori kit दिया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होने वाला है अपना इंपॉर्टेंट, कमेंट जरूर करें। Which of the following diagnostic test would be used to assess the client with acute upper GI bleeding? अब यहाँ पे अपर जीआई ब्लीडिंग को असेस करना है तो कौन सा डायग्नोसिस इवेल्यूशन करेंगे? Upper GI series, barium x-ray, endoscopy या आर्टेरियोग्राफी। तो यहाँ पे राइट आंसर आपको बताना है कमेंट्स के अंदर कि क्या होने वाला है राइट आंसर। राइट आंसर बताया, आप देख सकते हैं जो राइट आंसर जो होने वाला है यहाँ पे वो होने वाला है एंडोस्कोपी। एंडोस्कोपी, एंडो का मीन्स होता है इंटरनल, इंटरनल एंड स्कोपी का मीन्स होता है देखना, यानी इंटरनल ऑर्गन का अगर विजुअलाइजेशन होता है तो उसको एंडोस्कोपी बोला जाता है। तो endoscopy upper GI bleeding, GI tract और स्टोमक का अगर एग्जामिनेशन करना है तो एंडोस्कोपी का यूज किया जाता है। Option C is the right answer, option C is the right answer. Next अपना जो इंपॉर्टेंट रहेगा रिस्क, नेक्स्ट जो रहेगा important, risk is more after blood transfusion, मतलब ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद में कौन से रिस्क देखने को मिलते हैं most common? Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D. यहाँ पे आपको ये हेपेटाइटिस का ट्रांसफ्यूजन जो, अ, पूछ रहा है कौन से रूट से ट्रांसमिट होता है, कौन सा हेपेटाइटिस। तो यहाँ पे जो आपने सुना होगा पोस्ट ट्रांसफ्यूजनल हेपेटाइटिस बोला जाता है, वो बोला जाता है ऑप्शन सी हेपेटाइटिस सी को। ये पोस्ट ट्रांसफ्यूजनल हेपेटाइटिस होता है जो आफ्टर ट्रांसफ्यूज के बाद में देखने को मिलता है। एंड हेपेटाइटिस बी भी ब्लड से फैलता है, वर्टिकल ट्रांसमिट होता है। नेक्स्ट देख सकते हैं आप क्वेश्चंस, हेमेटेमेसिस। हेमेटेमेसिस का मीन्स क्या होता है? Blood in vomiting, blood in sputum, fresh blood in stool या ऑकल्ट ब्लड। यहाँ पे मैं फोर क्वेश्चन बताने वाला हूँ एक क्वेश्चन पे। यहाँ पे जो क्वेश्चन राइट आंसर होने वाला है वो अपन डिस्कस करेंगे। ऑप्शन ए, क्योंकि हिमेट मीन्स ब्लड, इमेसिस का मीन्स वॉमिटिंग, तो option A is the right answer. और स्पुटम इन ब्लड का बोला जाता है हिमोप्टाइसिस, हिमोप्टाइसिस बोला जाता है, हिमोप्टाइसिस।
एंड फ्रेश ब्लड होता है हिमेटोसीजिया, हिमेटोसीजिया, हिमेटोसीजिया बोला जाता है, आपको पता होगा। और fresh occult blood, occult blood को बोला जाता है मिलेना, मिलेना। तो नेक्स्ट अपना जो क्वेश्चन है, पेन इज, पेन क्या है, पेन कैसे एक्सप्लेन कर सकते हो, पेन क्या है, अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस होता है, subjective in nature, A and B या माल एडप्टिव बिहेवियर। इसका राइट आंसर कमेंट करना है आपको। इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन सी। ऑप्शन पेन क्या है, अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस होता है और सब्जेक्टिव इन नेचर होता है। तो option C is the right answer. Comment करके जरूर बताइए और मुझे टोटल क्वेश्चन कितने राइट हुए वो भी बताना। Confirmatory test for pneumonia, pneumonia का कंफर्मेटरी टेस्ट कौन सा होता है, bronchoscopy, chest x-ray, blood culture, sputum culture and sensitivity. तो आपको यहाँ पे राइट आंसर बताना है कि जो कंफर्मेटरी टेस्ट क्या होता है निमोनिया का। अगर निमोनिया की बात की जाए तो यहाँ पे अगर बैक्टीरियल निमोनिया पूछा जाए क्वेश्चंस के अंदर तो स्पुटम कल्चर एंड सेंसिटिविटी होता है कंफर्मेटरी टेस्ट। अगर आपको पूछा नॉर्मली निमोनिया का कंफर्मेटरी टेस्ट पूछा जाए तो एक्सरे से अपन मालूम कर सकते हैं निमोनिया। तो option B is the right answer. Next, weight loss seen in, weight loss कौन कौन सी कंडीशन में देखने को मिलता है, राइट आंसर बताना कमेंट के अंदर। Hyperthyroidism, anorexia nervosa, pulmonary TB या ऑल ऑफ the above. तो राइट आंसर कमेंट करके आपको पता होगा अगर हाइपोथायरॉयडिज्म, जब हाइपरथायरॉयडिज्म होता है तब इंक्रीज बीएमआर देखने को मिलती है, और जब बीएमआर इंक्रीज होती है तब वेट डिक्रीज होता है, ये पता होना चाहिए आपको। तो हाइपरथायरॉयडिज्म में हाइपो वेट लॉस देखने को मिलता है। And anorexia nervosa, anorexia nervosa एक मेंटल साइकेट्रिक डिसऑर्डर होता है जिसके अंदर पेशेंट्स को लगता है कि मैं मोटा हो जाऊंगा इसलिए कुछ खाता नहीं, स्पेशली गर्ल्स को लगता है। तो उस कंडीशंस के अंदर पेशेंट्स एनोरेक्सिया नर्वोसा मीन्स कुछ खाता नहीं है और खाता भी है तो वॉमिट कर देता है, तो उस कंडीशन में उसका वेट लॉस होता है। देन इसमें भी वेट लॉस देखने को मिलता है। पल्मोनरी टीबी, पल्मोनरी टीबी का क्लासिकल साइन होता है वेट लॉस, तो स्लोली ग्रेजुअली वेट लॉस देखने को मिलता है पल्मोनरी टीबी के अंदर। तो all of the above is the right answer, option D is the right answer. Next important questions, the two main form of COPD. COPD की टू मेन फॉर्म कौन सी होती है, कौन कौन सी डिजीज होती है जो सीओपीडी इंडिकेट करती है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। तो यहाँ पर राइट आंसर बताना है, asthma and chronic bronchitis, asthma and emphysema, chronic bronchitis and emphysema, chronic bronchitis and atelectasis. तो राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं आप।
तो आपको पता होगा यहाँ पे क्रोनिक ब्रोंकाइटिस एंड एम्फाइसीमा को सीओपीडी बोला जाता है, सीओपीडी के अंदर आती है। इनका जनरली नाम पूछा जाता है, अदर्स नेम। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस को बोला जाता है ब्लू ब्लॉटर्स, ब्लू ब्लॉटर्स बोला जाता है, और एम्फाइसीमा को पिंक प्यूफर्स, पिंक प्यूफर्स बोला जाता है। तो यहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए इसके बारे में, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। Option C is the right answer. Next important question, immediate management of heart failure. अब यहाँ पे हार्ट फेलियर का इमीडिएट मैनेजमेंट बताना आपको। Administer 300 mg of aspirin by orally, put oxygen mask, start ox-, oxygens, give CPR in case of sudden cardiac arrest या ऑल ऑफ the above. तो अगर पेशेंट्स का इमीडिएट मैनेजमेंट पूछा जाए क्या हो सकता है, तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताना है। यहाँ पे राइट आंसर जो होने वाला है administer 300 M G aspirin administer करते हैं ताकि अगर क्लॉट होता है तो उसको डिजॉल्व करने के लिए या क्लॉट को, क्लॉट को हटाने के लिए एस्प्रिन का यूज़ किया जाता है। एंड पुट ऑक्सीजन भी रिक्वायर रहती है हार्ट फेलियर के अंदर, क्योंकि हार्ट पंप नहीं करता है तो प्रॉपर ऑक्सीजन ऑर्गन्स के बाद में नहीं पहुंच पाती है, तो उसके लिए ऑक्सीजन प्रोवाइड करानी ज़रूरी होती है। And give C P R, C P R in case of sudden cardiac arrest. अगर कार्डियक अरेस्ट देखने को मिले तो सीपीआर भी ज़रूरी होता है। तो option D is the right answer. Next question है अपना दोस्तों, नेक्स्ट अपना जो क्वेश्चन रहने वाला है, which is the most desirable BP. तो कमेंट करके बताना मोस्ट डिजायरेबल बीपी कौन सी होती है। 160 by 110 M M H G, 130 by 90 M M H G, 120 by 80 M M H G, 90 by 60 M M H G. तो एम एम एच जी आपको बता दूँ, एम एम एच जी का मीन्स होता है मरकरी, मरकरी होता है। तो क्वेश्चंस के अंदर पूछा जाए कि एम एम एच जी का मीन्स क्या होता है, तो मरकरी होता है। तो अपना यहाँ पे राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना है, आपको इसके बारे में थोड़ा मालूम होना चाहिए। तो नेक्स्ट जो अपना इम्पोर्टेंट इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है 120/80। अगर इसका पल्स प्रेशर पूछा जाए तो आपको इसका पल्स प्रेशर बताना normal systolic BP, systolic BP minus diastolic BP, diastolic BP को माइनस करेंगे तो जो भी आंसर आएगा वो हो जाएगा। जैसे नॉर्मल पल्स प्रेशर होता है 40 एम एम एच जी होता है।
नेक्स्ट जो अपना इंपॉर्टेंट रहेगा, graveyard of RBC, graveyard of RBC, graveyard of RBC, RBC का जो कब, कब्रिस्तान होता है वो किसको बोला जाता है? किडनी, लीवर, स्प्लीन या थाइमस। तो आप सबको पता होगा आरबीसी का जो डिस्ट्रक्शन होता है वो किस ऑर्गन के थ्रू होता है। कंप्लीटली जो डिस्ट्रक्शन होता है वो होता है, इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है spleen. C is the right answer. Spleen के अंदर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होता है। जो नॉर्मल, जो जीवन काल होता है आरबीसी का, जो लाइफ स्पैन होता है वो होता है 120 डेज मेल के अंदर, सॉरी एडल्ट्स के अंदर 120 डेज होता है और बच्चों के अंदर 90 डेज होता है, 90 डेज न्यूनेट्स के अंदर पूछा जाए। Next important questions, what is the instrument use to test hearing? Hearing test करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? टोनोमीटर, ट्यूनिंग फोर्क, ओटोस्कोप या प्रोक्टोस्कोप। तो ईयर, ईयरिंग टेस्ट करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं? ईयरिंग के लिए बेसिकली अपन यूज़ करते हैं वो ले, लेते हैं ट्यूनिंग फोर्क। ट्यूनिंग फोर्क अपन यूज़ करते हैं। और अगर आपको पूछा जाए ईयर का अगर एग्जामिनेशन करना हो तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, तो ओटोस्कोप। ईयर का एग्जामिनेशन करने के लिए ओटोस्कोप का यूज़ किया जाता है और ईयरिंग टेस्ट करने के लिए ट्यूनिंग फोर्क का यूज़ किया जाता है। टोनोमीटर जो होता है वो आईओपी को मेजरमेंट किया जाता है, आईओपी का। प्रोक्टोस्कोप रेक्टम का एग्जामिनेशन करने के लिए यूज़ किया जाता है। Next important questions, drug of choice to treat fever. Fever treat करने के लिए कौन सी ड्रग ऑफ चॉइस देते हैं? एपिनेफ्रिन, टिनिडाजोल्स, टिंचर्स, बेंजोइट्स या एसिटामिनोफेंस। तो यहाँ पे आपको राइट आंसर बताना कमेंट्स के अंदर। यहाँ पे इसका राइट आंसर होने वाला है, आपने सुना होगा जनरली जो टैबलेट देते हैं वो देते हैं पीसीएम अपन, एंटीबायोटिक्स ड्रग्स। तो पीसीएम एसिटामिनोफेंस को ही पीसीएम बोला जाता है। तो option D is the right answer. Next important questions, the following are the sign and symptoms of low blood pressure except all are the sign of low blood sugar की वजह से होंगे, एक को छोड़ के। तो राइट आंसर बताना आपको किस इसके अंदर, इसके अंदर जो राइट आंसर होने वाला है tremors, seizures, cold and clammy skins and hypertension. तो आप सबको पता होगा अगर बॉडी के अंदर ब्लड, लो ब्लड शुगर होगा तो ट्रेमर्स होने के चांसेस रहते हैं, सीजर होने के भी चांसेस रहते हैं, कोल्ड क्लैमी स्किन भी देखने को मिलती है, बट हाइपरटेंशन देखने को नहीं मिलता है। तो option D is the right answer.
Next very important questions, how should you can open the air of an unconscious in casualty. तो कैजुअलिटी के अंदर अनकॉन्शियस पेशेंट का अगर और एयरवे ओपन करना है तो कौन सा मेथड यूज करते हैं? Head tilt chin lift, jaw thrust manoeuvre या हेड टिल्ट जॉ थ्रस्ट या लिफ्ट द चिन। यहाँ पे कमेंट के अंदर राइट आंसर बताना है। यहाँ पे राइट आंसर जो होने वाला है वो होने वाला है head tilt chin lift, basically most common use करते हैं। अगर आपको पूछा जाए अगर पेशेंट्स फॉलिंग डाउन है, अगर एक्सीडेंटल पेशेंट्स हैं, अगर एक्सीडेंटल क्वेश्चंस के अंदर पूछा जाता है तो यूज़ किया जाता है जॉ थ्रस्ट मैनूवर बेसिकली, क्योंकि इसके अंदर स्पाइनल जो इंजरी वाला पेशेंट होता है उसके अंदर ये मेथड यूज़ किया जाता है, basically jaw thrust manoeuvre use किया जाता है। Which medical conditions will develop from severe blood loss? Severe blood loss, अगर बॉडी से ब्लड लॉस होगा तो कौन सी कंडीशन देखने को मिलेगी? शॉक, सॉरी, तो यहाँ पे राइट आंसर आपको बताना है। यहाँ पे कमेंट के अंदर शॉक, हाइपोग्लाइसीमिया, एनाफाइलेसिस या हाइपोथर्मिया। तो जनरली आपने देखा होगा अगर सीवियर ब्लड लॉस होता है बॉडी से, शॉक देखने को मिलता है, हाइपोग्लाइसीमिया देखने को मिलता है, एनाफाइलेसिस या हाइपोथर्मिया। तो यहाँ पे शॉक अपन को देखने को मिलेगा, हाइपोवॉल्यूमिक शॉक बोला जाता है जिसको, सीवियर ब्लड लॉस होगा, हेमरेजिक शॉक या हाइपोवॉल्यूमिक शॉक बोल सकते हैं। Next important questions, what should you first actions be taken when foreign body in the oesophagus. अगर फॉरेन बॉडी अगर एंटर करती है इसोफेगस के अंदर तो कौन सा मेथड यूज करते हैं? यहाँ पे राइट आंसर कमेंट करके बताना है। Take the bed rest, give liquid amount of 500 M L, Heimlich manoeuvre या एडमिनिस्टर ग्लिसरीन। तो यहाँ पे राइट आंसर बताना है। राइट आंसर यहाँ पे होने वाला है ऑप्शन सी, जिसको क्या बोला जाता है, हेलमिच मैनूवर, जिसको एब्डोमिनल थ्रस्ट भी बोला जाता है। ये एग्जाम आया हुआ क्वेश्चन है नॉर्सेट के अंदर और सी एच ओ के एग्जाम में आने भी चांसेस है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहने वाला है, in case of accident what do you first examine. अगर एक्सीडेंटल पेशेंट है उसके अंदर आप क्या एग्जामिन करोगे? फर्स्ट प्रायोरिटी वाइज बताना है, patent airway, haemorrhage, fracture, possible of head injury. तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो होने वाला है वो होने वाला है पेटेंट एयरवे, क्योंकि फर्स्ट जो प्रायोरिटी रहती है पेटेंट एयरवे चेक किया जाता है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, ये था अपने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन और भी अच्छे वीडियो के आपको मिले। Thank you guys.